एक आंकड़े के अनुसार पिछले सात सालों के दौरान अब तक हिंदुस्तान के अलग अलग राज्यों में कुल सत्तर पेपर परीक्षा लीक हुए हैं। और एक दूसरे आंकड़े के अनुसार जो इंडियन एक्सप्रेस में छपा था, उसके अनुसार पिछले पाँच सालों के दौरान तैंतालीस परीक्षा पत्र लीक हुए हैं पूरे हिंदुस्तान के अंदर। लेकिन सबसे शर्मनाक बात यह है कि इस सरकार ने जो जवाब दिया है संसद के भीतर, सात अप्रैल 2022 को नरेंद्र जाधव या जाधव जो राज्यसभा के निर्दलीय सदस्य हैं, उन्होंने सरकार से सवाल पूछा कि 2019 से लेकर के 2022 के दौरान देश में कुल कितने परीक्षा पेपर लीक हुए हैं और सरकार ने इस संबंध में क्या कार्रवाई की है। तो जवाब में, और ये सवाल पूछा गया था प्रधानमंत्री कार्यालय से, तो प्रधानमंत्री कार्यालय ने सवाल के जवाब में उनके बिहाफ पर उनके राज्य मंत्री जितेंद्र सिंह ने यह जवाब दिया कि देश में इस दौरान यानी कि 2019 से लेकर 2022 के दौरान एक भी परीक्षा पेपर लीक हुआ ही नहीं है। यह है प्रधानमंत्री कार्यालय का जवाब। हालाँकि उन्होंने इसमें एक if and but लगा दिया, उन्होंने बट ये लगा दिया कि देश में सिर्फ तीन एजेंसी है, यूपीएससी, आरआरबी और एसएससी, रेलवे वाला, एसएससी वाला और यूपीएससी। इन तीनों के द्वारा कराए गए कोई भी एग्जाम लीक नहीं हुए हैं, जो कि सच है। लेकिन क्या देश में सिर्फ यही तीन एग्जाम होते हैं और एग्जाम नहीं होते हैं? देश उनसे सवाल ये तो नहीं पूछा गया था, सवाल तो ये पूछा गया देश के किसी भी हिस्से में किसी तरह का कौन सा एग्जाम, चाहे वो टेंथ ट्वेल्थ का एग्जाम हो, स्कूल का एग्जाम हो, कॉलेज का एग्जाम हो या नौकरी का एग्जाम हो। लेकिन अगर प्रधानमंत्री कार्यालय की नजर में एक भी पेपर लीक नहीं हुआ था तो फिर गुजरात में ही अकेले, जो प्रधानमंत्री मोदी जी का अपना प्रदेश है, वहां पे ही 2019 से लेकर 2022 के बीच में छह पेपर लीक हुए हैं। और उसके बारे में क्या कहेंगे प्रधानमंत्री जी, उसका डिटेल भी आप जान लीजिए। 2019 में वहां पे नॉन सचिवालय कलर का पेपर लीक हुआ, 21 में फिर जो गुजरात का एसएसबी का पेपर है वो लीक हुआ, हेड क्लर्क का उसी साल पेपर लीक हुआ, सब ऑडिटर का पेपर उसी साल लीक हुआ, फिर 2022 में टेंथ का परीक्षा लीक हुआ, फॉरेस्ट गार्ड का परीक्षा लीक हुआ। इतने सारे छह छह एग्जाम लीक हुए हैं सिर्फ अकेले गुजरात में। इसी साल यानी कि 2024 में अब तक नीट का पेपर लीक हो चुका है, सबको मालूम है। यूजी, यूजी, यूजीसी का पेपर, नेट का पेपर लीक हो चुका है, सबको मालूम है। बिहार में बिहार का जो शिक्षक भर्ती का पेपर था वो भी लीक हुआ, ये भी सबको मालूम है। यूपी में कांस्टेबल का पेपर लीक हुआ मार्च में इसी साल, वो भी सबको मालूम है। और उस मार्च के पेपर में जो यूपी में लीक हुआ उसमें तो इंडियन एयरफोर्स का एक रिटायर्ड कर्मचारी शामिल था। पिछले साल यानी कि 2023 में चले जाइए आप, 2023 में अगर आप जाएंगे तो कम से कम मिनिमम हमने 9 परीक्षा पेपर निकाले हैं जो लीक हुआ है, जिसमें से तेलंगाना में अकेले दो पेपर लीक हुआ, उत्तराखंड में दो पेपर लीक हुआ। और उत्तराखंड का तो ऐसा एग्जाम्पल है कि उत्तराखंड में जनवरी महीने में ही लगातार दो दो पेपर लीक हुआ, एक ही महीने में एक ही साल। और उसके बाद फिर वहां पे प्रोटेस्ट हुआ तो कानून बनाया गया। जनवरी दो तेईस में जो उत्तराखंड का पीसीएस परीक्षा होता है वो पेपर लीक हो जाता है और फिर जनवरी में ही पटवारी का परीक्षा लीक होता है, फिर अकाउंटेंट का पेपर भी उसी उसी समय लीक हो जाता है, यानी कि तीन पेपर सही मायने में कहिए तो। तो तेलंगाना में हो गए दो और उत्तराखंड में हो गए तीन, पांच पेपर तो यही हो गए, टोटल दस आपके हो जाएंगे। तेलंगाना में एक एसएससी का पेपर लीक हुआ और एक तेलंगाना पीसीएस का पेपर लीक हुआ। पिछले साल मतलब कि 2024 में ही, 23 में ही मार्च में आसाम में भी एक पेपर लीक हुआ, टेंथ और ट्वेल्थ का पेपर लीक वहां पे हुआ, यानी कि दो पेपर हो गए। महाराष्ट्र में बारहवीं का पेपर लीक हो गया। महाराष्ट्र में ही सितंबर में ही तलाटी का पेपर लीक हुआ, जिसमें लगभग 11 लाख लोगों ने हिस्सा लिया था विद्यार्थियों ने। और पिछले साल ही 2023 में ही राजस्थान का रीट पेपर, जो राजस्थान का टीचर का एलिजिबिलिटी पेपर होता है, वो हुआ था लीक। अब राजस्थान का जो रीट का पेपर लीक होने का है वो भी अपने आप में बड़ा अतरंगी वो पेपर है। अतरंगी इस मामले में कि 2023 में भी लीक हुआ, हल्ला मचा, 2022 में भी लीक हुआ और 2021 में भी एक ही एग्जाम लगातार तीन बार लगातार लीक हुआ है। तीनों बार लगातार खबर की सुर्खियां बटोरा है, सरकार की किरकिरी हुई है, सरकार ने कानून बनाया है इसके खिलाफ, लेकिन उसके बावजूद भी पेपर पे पेपर जो है लीक होना बंद ही नहीं हो रहा है। ऐसे कई सारे परीक्षा और के पेपर जो है जो दूसरे राज्यों में जिनका पेपर लीक हुआ है, और उन सभी जानकारियों को हम आज एक एक करके आपको देंगे। वैसे पेपर लीक के मामले में सबसे ज्यादा तो बिहार बदनाम है। खबरों को अगर आप देखेंगे तो चाहे वो रंजीत डॉन हो या फिर जितने भी नाम आते हैं, लेकिन सबसे ज्यादा पेपर लीक अगर कहीं किसी इस पूरे देश में होता है तो वो राजस्थान में होता है, और उसके बाद नंबर आता है गुजरात का, और फिर उसके बाद उत्तर प्रदेश का आता है, और फिर बहुत सारे राज्य हैं, तब जाकर के बिहार का नंबर आता है। बिहार का नंबर तो बहुत नीचे आता है। और बिहार में भी जो पेपर लीक होता है उसमें से अगर आप नोटिस करेंगे तो सबसे ज्यादा पेपर यहाँ पे लीक होता है दसवीं और बारहवीं का, न कि किसी कॉलेज का या फिर किसी नौकरी वाला। नौकरी वाला कम से कम यही होता है, सबसे कम यही होता है बिहार में ही। गुजरात, राजस्थान और उत्तर प्रदेश में तो परीक्षा नकल विरोधी कानून बन चुका है, उत्तराखंड में भी बन चुका है, लेकिन उसके बावजूद वहां पे नई पेपर लीक होना बंद हो रहा है। बिहार में तो उन्नीस सौ इक्यासी का कानून है, तब कह सकते हैं कानून ही पुराना है तो कैसे होगा, अब बिहार सरकार करेगी नया कानून बनाएंगे। गुजरात में साल 2015 से लेकर के 2023 तक एक भी ऐसा साल नहीं गुजरा जब वहां पे कम से कम एक परीक्षा पेपर लीक ना हुआ हो और वो रद्द ना हुआ हो, और होने के कारण वो परीक्षा रद्द भी हुआ। जनवरी 2020 से जनवरी 2023 के बीच तीन सालों के दौरान गुजरात में अकेले सिर्फ तेरह परीक्षा पेपर लीक हुआ था, जिसमें आपको कुछ एग्जाम्पल अगर लेना है तो 2014 में गुजरात का पीसीएस परीक्षा लीक हुआ था, जिसमें चीफ ऑफिसर का परीक्षा हुआ था। पंद्रह में तलाटी का परीक्षा लीक हो गया, सोलह में भी तलाटी का परीक्षा लीक हुआ, 2018 में फिर टीचर एप्टीट्यूड का टेस्ट हुआ, वो भी परीक्षा लीक हुआ, मुखिया सेविका का हुआ, नायाब चितनी चटनीस का हुआ, लोक रक्षक दल का हुआ, सारे पेपर लीक हुए। 2019 में भी नॉन सचिवालय जो क्लर्क होते हैं उनका पेपर लीक हो गया। 2021 में जो गुजरात का एसएसबी का परीक्षा होता है वो लीक हो गया, हेड क्लर्क का लीक हुआ, सब ऑडिटर का लीक हुआ, तीन तीन परीक्षा 2021 में अकेले लीक हुआ। 2022 में जाएंगे तो टेंथ का परीक्षा लीक, लीक हो गया था, फॉरेस्ट गार्ड का परीक्षा लीक हो गया था। उसके बाद फिर 2023 में जाकर के सौराष्ट्र यूनिवर्सिटी का पेपर लीक हुआ। उसी 2023 में फिर जो जूनियर क्लर्क एग्जाम है उसका पेपर लीक हो गया था। मतलब परीक्षा लीक होने का सिलसिला गुजरात में हर साल होता है। इसी तरह से आप उत्तर प्रदेश का जाके देख लीजिए, बाबा जी का जहां सरकार है, 2017 में सबसे पहली बार वो मुख्यमंत्री बने थे, तो 2017 से लेकर 2024 के बीच में 9 पेपर जो है वो वहां पे लीक हुआ था, जिसमें से कि आपको इंस्पेक्टर का जो ऑनलाइन रिक्रूटमेंट टेस्ट हुआ था 2017 में ही, वो भी लीक हुआ। यूपी का जो टीईटी टेस्ट होता है 2021 में, वो लीक हुआ। एक प्रिलिमिनरी एलिजिबिलिटी टेस्ट था 2021 में, वो भी लीक हुआ। 2021 में ही बीएड का ज्वाइंट एंट्रेंस एग्जाम हुआ था, वो भी लीक हुआ। नीट का एग्जाम जो 2021 में हुआ था, वो भी यूपी में लीक हुआ है। उसके बाद 2022 में 12वीं क्लास का बोर्ड का एग्जाम का पेपर लीक हो गया। 2024 में कांस्टेबल का एग्जाम लीक हुआ। और ये सब सब कड़े कानून बनाने के बाद, और ये जो कांस्टेबल का एग्जाम लीक हुआ था, इसमें लगभग 48 लाख अभ्यर्थी इससे प्रभावित हुए थे। इसी तरह से राजस्थान तो इसमें सबसे ज़्यादा अव्वल है, सबसे ऊपर है इसमें पेपर लीक करने के मामले में। 2011 से लेकर 2018 के बीच में मात्र 7 सालों के दौरान 12 परीक्षा पेपर लीक हुआ वहां पे और परीक्षा को रद्द करना पड़ा। 2015 से लेकर दो हज़ार तेरह ते-, तेईस तक देखेंगे, 8 सालों में 14 पेपर लीक हुआ राजस्थान में, जिसमें कि राजस्थान का पीसीएस परीक्षा, यूजीसी नेट का परीक्षा उसमें शामिल है। और उसमें भी सबसे बड़ा जो मामला बना था वो मामला बना था यूजीसी नेट का, जब पेपर कैंसिल हुआ था और पुलिस का पेपर लीक हुआ था उसी साल। 2021 में राजस्थान में नीट का पेपर लीक हो चुका था। इस साल भले ही आप बिहार का और बाकी जगह का एग्जाम्पल देख रहे हैं, लेकिन नीट का पेपर जो राजस्थान में हुआ वो अपने आप में अतरंगी है। अतरंगी ऐसे है कि 2021 में नीट का पेपर लीक हुआ, पूरा हल्ला मचा, सब जगह छपा। उसके बाद 2022 में भी लीक हो गया वही नीट का पेपर, और उसी राजस्थान में। उतना ही नहीं, 2022 में फिर वहां पे कानून लाया गया, लेकिन 2023 में फिर से लीक हो गया वही पेपर। मतलब लगातार तीन बार तीन साल पेपर लीक होते गया एक ही, और वो भी खुलेआम हुआ। इस बीच राजस्थान सरकार ने नकल का विरोधी जो कानून है वो भी लाया, लेकिन उसके बावजूद भी कोई फर्क नहीं पड़ा। जो सिलसिला था लीक होने का पेपर राजस्थान में जारी रहा। राजस्थान में गौर करने वाली बात एक और भी है कि वहां पे सरकार चाहे जिसकी भी हो, कांग्रेस की हो या बीजेपी की हो, क्योंकि वहां 5 साल कांग्रेस रहती है, 5 साल बीजेपी रहती है। 2011 से लेकर के मैंने आपको 2023-24 तक का डाटा दे दिया। औसत रूप से किसी की भी सरकार हो वहां पे पेपर लीक होता है उसी औसत से। इसका मतलब यह हुआ कि वहां पे कांग्रेस बीजेपी में दिक्कत नहीं है, वहां पे सिस्टम एक ऐसा डेवलप हो रखा है जिसको ना कांग्रेस अवॉइड कर सकती है ना बीजेपी अवॉइड कर सकती है।
अब एक आखिरी सवाल कि जैसे बिहार का जामतारा साइबर क्राइम के लिए, हालांकि वो बिहार में नहीं है, झारखंड में है, जैसे बिहार का जामतारा साइबर क्राइम के लिए फेमस है, उसके ऊपर नेटफ्लिक्स का सीरीज बन गया है पूरा, आप कहीं भी टाइप कीजिएगा तो साइबर क्राइम का सेंटर उसी को माना जाता है। लेकिन उसी तरह से गुजरात के अंदर एक जामतारा की तरह गुजरात में भावनगर जगह है और वो भावनगर जगह जगह जो है वो पेपर लीक के लिए फेमस है पूरे गुजरात में। वहाँ पे जब भी कोई पेपर लीक, वहाँ पे तो स्कूल का एग्जाम का तक का पेपर लीक हो जाता है, दसवीं, बारहवीं, ग्यारहवीं, आठवीं, नौवीं सबका एग्जाम हो जाता है। लेकिन आज तक आपने सुना नहीं होगा कि गुजरात के उस जगह के नाम पे कहीं कोई एक कोई एक छोटा सा वीडियो ही बना होगा। हालांकि जामतारा बिहार में नहीं है, ये भी आपको पता है, लेकिन जो दूसरा जगह है, जो गुजरात का भावनगर है, वो गुजरात में ही है, कहीं इधर उधर नहीं है। लेकिन आज तक उसके ऊपर एक ना फिल्म बनी है, ना नेटफ्लिक्स बनी है, कुछ नहीं हुआ है। मतलब बदनाम करने के लिए बिहार ही मिलता है, चाहे वो साइबर क्राइम के लिए हो। बिहार में कम होते हैं पेपर लीक बाकी कम स्टेट की तुलना में, लेकिन उसके बावजूद भी बिहार ही बदनाम है। भावनगर की कहानी में आपको कई सारे फिल्मी अदाकार भी मिल जाएंगे, फिल्मी एंगल भी मिल जाएंगे। पिछले साल ही भावनगर में ही ज्योति नाम की एक 21 साल की लड़की ने आत्महत्या करने का प्रयास किया और वो प्रयास इसलिए किया क्योंकि जूनियर क्लर्क का उसने परीक्षा दिया था, परीक्षा हो गया रद्द क्योंकि पेपर हो गया था लीक, तो उसने किया सुसाइड करने का अधिकार। और उसी साल माने कि 2023 में ही एक और हुआ, अप्रैल में ही गुजरात का एक वाकनेर जगह है, वहीं पे पास में ही, वहां पे अजय नाम का लड़का ने एक सुसाइड कर लिया, अटेम्प्ट नहीं किया। इसी साल 2024 में अब तक दो बच्चे ने पेपर लीक के कारण आत्महत्या कर चुके हैं, अटेम्प्ट भी नहीं हो चुका है उनका हत्या, आत्महत्या। फिर भी भावनगर का कहीं कोई फिल्म नहीं बनाया जाता है, कोई नेटफ्लिक्स नहीं बनाया जाता है। तो अगर आप बिहार से हैं, बिहारी हैं और बिहारी अस्मिता को बनाए रखना चाहते हैं, उसके ऊपर जो सवाल उठते हैं उसको डिफेंड करना है, उसको उससे अवेयर रहना है, तो बने रहिए News Hunters के साथ, जुड़े रहिए। हर खबर के पीछे की खबर आपको हम देते रहेंगे। नमस्कार।